पहले लोगों को ये पता नहीं होता था कि क्रिएटिन को लेना कैसे होता है, क्योंकि क्रिएटिन एक उनके लिए एक नई चीज़ हुआ करती थी। वे प्रोटीन तो छोड़ो, क्रिएटिन के बारे में ही लोगों को नहीं पता होता था कि ये क्रिएटिन होता क्या है यार, इसको लेते कैसे हैं। तो मुझे बहुत टाइम बाद ये समझ में आया, जैसे हम सब लोग के टाइम में ऐसा था कि लोग बोलते थे कि डब्बे खा के बॉडी बनाते हैं, तो उस टाइम भी ऐसा था कि भैया क्रिएटिन को, क्रिएटिन तो कुछ समझ में नहीं आता था, बस ये ऐसा लगता था कि इसी डब्बे से हमारी बॉडी बनेगी, तो उसको लेने का तरीका कैसा है। तो बहुत से लोग इसको फ्रेश जूस में लिया करते थे उस टाइम, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे स्टडी बढ़ती गई वैसे वैसे पता चलता गया कि भैया क्रिएटिन को पानी के साथ भी ले सकते हैं। लेकिन आजकल के टाइम में भी ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न है कि भैया इसको वर्कआउट के पहले ले, बाद में ले, कब ले। तो यही सब चीज़ें आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे और आप लोगों को एक बेहतरीन तरीका बताऊंगा इसका लेने का। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये सबसे रिसर्च किया हुआ ये सप्लीमेंट है और इसके बारे में ये नहीं बोलूँगा कि ये आपको ये एटीपी जनरेट ये सब चीज़ें नहीं करूँगा, ये चीज़ें आप लोगों को पहले से ही पता है, तो वो चीज़ें बताने का कोई फ़ायदा नहीं है। ऐसी चीज़ जो आपको पता नहीं हो वही चीज़ मैं आपको बताऊंगा ताकि आपका पैसा बर्बाद नहीं हो। लेकिन सबसे पहले बात मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि जो सप्लीमेंट है ना, ये बहुत लोग बोलते हैं कि इससे बाल झड़ जाते हैं या कुछ और हो जाता है, किडनी ख़राब हो जाती है। तो देखो इससे होता कुछ नहीं है, कोई भी सप्लीमेंट क्यों ना हो, आपको सही तरीके से, सही डोज में, सही टाइम पे और सही मतलब पानी का कंज क्या बोलते हो आपको लेना पड़ेगा ज़्यादा। जब ज़्यादा पानी पियोगे तो ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये सबसे पहले तो क्लियर हो गई बात। लेकिन अब बात करते हैं कि भैया इसको लेने का तरीका क्या होता है, लेने का तरीका आप कब ले सकते हैं। बहुत से लोग बोलते हैं इसको loading phase, क्योंकि सप्लीमेंट की उसके डब्बे के ऊपर लिखा हुआ रहता है कि क्या इसको लोडिंग करो, किसी में नहीं लिखा रहता। लेकिन अब बात करें तो भैया loading phase है तो लोडिंग करना चाहते हो लोडिंग कर सकते हो, लेकिन अभी जो ग्राम आ रहा है ना वो तीन से चार ग्राम का आ रहा है जो उसका स्कूप रहता है। तो अगर आप बीस ग्राम लोगे तो पहले वर्कआउट के पहले लोगे, वर्कआउट के बाद में लोगे और फिर बाकी टाइम आप घर पे लोगे। ऐसे में क्या होगा, जो मैं एक जनरल लोगों की बात कर रहा हूँ, जैसे मैं भी बहुत नॉर्मल पर्सन ही हूँ और घर वाले ये सब चीज़ें देखते हैं ना तो वो ये सोचते हैं कि ये पता नहीं क्या ले रहा है। तो भाई अगर आपके घर वाले अलाउ करते हैं तो वो loading phase कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन वर्कआउट के पहले अगर आप लेना चाहते हो तो लो हंड्रेड वन परसेंट, क्योंकि बॉडी आपकी है, आप उसको अच्छी तरीके से समझ सकते हो उसको। तो सबसे पहले आप पंद्रह या बीस दिन आपको वर्कआउट के पहले ले लो, फिर आपको समझ में आएगा कि क्या लोड आ रहा है कि नहीं आ रहा। क्योंकि बहुत से लोग बोलते हैं ना कि इससे स्ट्रेंथ गेन हो रही है, तो आपको ये समझ में आएगा कि इससे स्ट्रेंथ गेन हो रही है कि नहीं हो रही है। पंद्रह से एक महीना, फिर एक महीने के बाद वर्कआउट के बाद में ले लो, तो आपको ये डिफरेंसेस समझ में आएगा। देखो बॉडी टाइप सबका अलग अलग होता है, सबको अलग अलग तरीके से आप रिजल्ट देता है, तो आपको ये चीज़ें समझ में आ जाएगी कि मेरे को ये वर्कआउट के पहले अच्छा रिजल्ट देगा कि बाद में देगा, कि मेरे को कितने दिन चलाना। और रही बात कितने दिन चलाने की, तो देखो भाई कोई भी सप्लीमेंट में दो से तीन महीने ज़्यादा चलाने की बात नहीं करता हूँ, चाहे चाहे वे प्रोटीन हो, चाहे मल्टीविटामिन हो, चाहे कुछ भी हो, उसको बॉडी को उस चीज़ की आदत नहीं होनी चाहिए। तो ये आपको क्लियर समझ में आ गया कि आप लोडिंग करना चाहो तो लोडिंग कर सकते हो, लेकिन वर्कआउट के पहले आपको खुद समझना पड़ेगा कि वर्कआउट अगर मेरी स्ट्रेंथ गेन हो रही है तो ठीक है, नहीं तो मैं इसको बाद में ले लूँ। तो ये टोटल आप पे डिपेंड करता है, क्योंकि बॉडी आपकी है, आपको समझ में आएगा इसमें। तो इसी तरीके की वीडियो इस चैनल पे भाई आते रहते हैं, तो वीडियो को चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं किसी और टॉपिक पे, और कोई कमेंट्स करना कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखो मेरे भाई लोग।